आज की हमारी रेसिपी का नाम है makhani dal. ये एक sindhirecipe है और ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। हेलो दोस्तों, Ahuja's Recipes में आपका स्वागत है। तो चलिए sindhi makhani dal बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ डेढ़ कप जितनी पीली वाली moong dal ली है। माप में ये 300 ग्राम जितनी है। इसे हम दो तीन पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे। फिर साफ पानी डालकर दाल को हम आधा से पौना घंटा के लिए भिगो देंगे। आप चाहें तो इसे ज़्यादा टाइम के लिए भी भिगो सकते हैं। इस तरह करने से दाल बहुत ही कम समय में पक जाती है। तो दाल अब अच्छी तरह से भीग गई है। अब इसे एक दो पानी से हम और अच्छी तरह धो लेंगे। अब दाल को हम किसी बड़े बर्तन में डाल देंगे। इस दाल को हमें कुकर में नहीं बॉईल करना, इसे हम इस तरह से किसी बड़े बर्तन में बनाएंगे। फिर हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। ये दाल बनाने का तरीका एकदम सिंपल है। अब हम इसमें एक लीटर जितना पानी डाल देंगे, क्योंकि जब हम दाल खुले में पकाते हैं तो थोड़ा हमें पानी ज़्यादा ही डालना है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब दाल को हम बॉईल करने के लिए गैस पर रखेंगे। गैस का फ्लेम हमें इस समय हाई रखना है, जब तक दाल में उबाल आए तब तक। दाल में अब थोड़ा उबाल आने लगा है। अब गैस का फ्लेम हम स्लो टू मीडियम रखेंगे और दाल को धीरे-धीरे पकने देंगे। दाल को पकाते समय अभी हमें इसके ऊपर कोई भी डिश वगैरह नहीं रखनी है, इसे हमें इसी तरह खुला ही पकाना है। थोड़ी-थोड़ी देर में हम दाल को थोड़ा चलाते रहेंगे। दाल अब काफ़ी पक गई है। इसे हम चमचे से इस तरह से थोड़ा सा हिला देंगे, जिससे दाल अच्छी तरह से क्रश हो जाए। अभी पानी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है, इसीलिए मैंने 200 एम एल जितना पानी इसमें और डाला है। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। दाल जब आधी पक जाए उसके बाद हम इसमें इस तरह से डिश रख देंगे। डिश को पूरा ना ढकें, थोड़ा सा खुला रहने दें। इसी तरह हम थोड़ी-थोड़ी देर में दाल को थोड़ा सा इस तरह से चलाते रहेंगे, जिससे पानी और दाल अच्छे से मिक्स हो जाएं। makhani dal को पकाने में लगभग 12 से 15 मिनट का समय लग जाता है। ये makhani dal थोड़ी सी गाढ़ी ही रखनी होती है, इसीलिए उसी अनुसार हमें इसे पकाना है। आप देख सकते हैं दाल अब काफ़ी पक गई है। अब हम इसे ढककर सिर्फ 1-2 मिनट के लिए और पकाएंगे।
अब दाल एकदम अच्छी तरह से पक गई है। दाल को हमें इतना गाढ़ा रखना है। ये दाल ठंडी होने के बाद थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाती है, इसीलिए आप उसी अनुसार इसे पकाएं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। दाल को हम चमचे से एक बार और अच्छे से मिला लेंगे, जिससे दाल और पानी अलग-अलग ना दिखे। गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देंगे। ये दाल को ख़ास तौर पर पूरी के साथ खाया जाता है, लेकिन ये दाल रोटी और चावल के साथ भी बहुत ही बढ़िया लगती है। दाल जब पक जाए उसके बाद उस पर हमें कुछ मसाले डालकर फिर उस पर तड़का लगाना होता है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा धनिया जीरा पाउडर दाल के चारों तरफ इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे। फिर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी इसी तरह से चारों तरफ डाल दें। थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल देंगे। आपको जितना खट्टा पसंद हो आप उसी अनुसार आमचूर पाउडर डालें। अब इस पर हम तड़का लगाएंगे। मैंने यहाँ तड़का पैन में एक बड़ा चम्मच तेल गरम करने के लिए रख दिया है। फिर हम इसमें आधा चम्मच राई डालेंगे। राई अच्छे से फूटने लगे फिर एक चौथाई चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डाल देंगे। तड़का बनकर तैयार है। अब तड़के को हम दाल के ऊपर इस तरह सभी तरफ डाल देंगे। मेरे इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता ही चल गया होगा कि ये दाल बनाना कितना आसान है। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। देखिए ये दाल देखने में ही कितनी बढ़िया लग रही है और खाने में तो ये बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार हुई है। तो आप भी इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट करें। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।